अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome to my channel Ayesha's Cook and Vlog में। उम्मीद करती हूँ आप सब अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम से बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और एक झटपट और मज़ेदार किस्म की रेसिपी के साथ मैं हाज़िर हो चुकी हूँ। ये स्वीट की रेसिपी है, chocolate delight रेसिपी। जब आपके पास कुछ ना हो तो झटपट ये बन जाती है। तो चलते हैं हम अपनी रेसिपी की तरफ। हमने थोड़ा एक पैन को हम लोगों ने जो है ना फ्लेम ऑन करके रखा और इसमें मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है। पानी ऐड करने के बाद वन टीस्पून ना मैं इसमें शुगर ऐड कर लूँगी। इसको शुगर ऐड करने के बाद इसको मैं अच्छे तरीके से मेल्ट करूँगी। मेल्ट करने के बाद मैं इसमें ना कोको पाउडर ऐड कर दूँगी, क्योंकि हमने बनाना है चॉकलेट सीरम और वो गार्निशिंग के काम आएगा मुझे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जनाब ये देख सकते हैं आप, सीरम हो चुका है कंप्लीट तैयार और ये झटपट बन जाता है, पाँच मिनट में बन जाता है। और इसको मैं अब उतार के ना रख दूँगी ताकि ये ठंडा हो जाए और जल्दी से हम अपनी स्वीट की तरफ चलेंगे। और ये स्वीट भी बिल्कुल झटपट सी बन जाती है और इसमें आपको ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। ब्लेंडर लिया है मैंने और इसमें जो है ना एक फुल क्रीम का पैकेट मैंने ऐड कर दिया है, ठीक है। और इसको हाँ अच्छे से क्रीम आप निकाल दें। और मैंने तो एक ही है, आप अगर गेस्ट ज़्यादा आए हुए हैं तो आप ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो मेरे घर तो बस दो लोग गेस्ट आए हुए थे, तो झटपट सी मैं इस वजह से ये रेसिपी बना रही थी। और इसमें मैंने जो है ना हाफ़ टी स्पून इसमें मैंने टेबल स्पून इसमें मैंने ना शुगर ऐड कर दी है, ठीक है। और इसमें अब हम लोग जो है ना ये शुगर वगैरह ऐड करने के बाद इसको हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे, ठीक है। दो मिनट तक हम इसको ब्लेंड करेंगे और उसके बाद फिर हम इसमें ना कोको पाउडर को ऐड करेंगे। उससे इसकी फ्रेगनेंस भी बहुत ज़बरदस्त हो जाएगी, उसका कलर भी चेंज हो जाएगा और आप देखें कि ये बिल्कुल झटपट सी ये रेसिपी जो है ना हमारी बन जाएगी। और यहाँ पे मैंने वन टेबल स्पून इसमें कोको पाउडर ऐड कर दिया है। कोको पाउडर ऐड करने के बाद फिर दोबारा से मैं इसको बहुत अच्छे तरीके से ब्लेंड करूँगी और तकरीबन तीन मिनट चार मिनट तक आप इसको ब्लेंड करें। और घर में आपके बिस्किट वगैरह तो स्वीट पड़े भी होते हैं, तो इसमें हम लोग बिस्किट भी यूज़ करेंगे। अब हमारा ये मिक्सचर कंप्लीट हो चुका है और मेरे पास ये बिस्किट पड़े हुए थे। आपके पास कोई भी बिस्किट हो आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मैंने झटपट से एक बाउल में बिस्कुट की एक तह लगाई है नीचे और इसके ऊपर मैं जो उनसे जो मिक्सचर बनाया हुआ है मैंने, मैं वो इसके ऊपर डालूँगी और उसको अच्छे तरीके से सेट करूँगी। फिर इसके ऊपर एक और लेयर लगाऊँगी मैं बिस्किट्स की और फिर इसके ऊपर मैं दोबारा से जो मैंने मिक्सचर बनाया हुआ है ये ऐड करूँगी। और सबसे एंड पे जो हम लोगों ने चॉकलेट सीरम मैंने बनाया था ना, उसके साथ इसको ना हम डेकोरेट कर लेंगे। और मेरी तो झटपट सी रेसिपी बन चुकी है और उम्मीद करूँगी कि आपको ना ये मेरी रेसिपी बहुत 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 पसंद आएगी, क्योंकि ये मेरी झटपट सी रेसिपी है।
एकदम से अगर आपके घर में कोई गेस्ट आ गए हैं और आपने कुछ जल्दी जल्दी बनाना है स्वीट में तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और मैं इसी तरीके से ना आ, कुछ ऐसी रेसिपीज़ रखती हूँ अपनी झटपट सी कि अगर मेरे पास कोई अगर हमारे घर गेस्ट आ गए हैं तो जो है ना जल्दी जल्दी मैं अच्छी सी कोई स्वीट्स भी बना लूँ। तो आप भी मेरी तरीके से ना झटपट सी रेसिपीज़ बना के अपने ख़ानदान में फ़ेमस हो जाएं। और ये देखिए इसकी डेकोरेशन कितनी प्यारी थी। और मैं उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कर दें। इंशाअल्लाह आपसे एक नई वीडियो में मेरी मुलाकात होगी। उस वक़्त तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।